नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा राय। Talking polity में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने वीडियो को इतना प्यार दिया। आठ वीडियोज़ ही अपलोड हुए हैं और सब्सक्राइबर्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप सब डिमांड कर रहे हैं नए वीडियोज़ अपलोड करूं, तो आ गया है मेरा नया वीडियो। और इस वीडियो में मैं Aristotle के theory of slavery को कवर करूंगी। प्लेटो की पूरी थियरी, हर थियरी और प्लेटो वीडियो सीरीज़ मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया है। आपने नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट पे जाकर ज़रूर देखिए। ये Aristotle की वीडियो सीरीज़ चल रही है, पार्ट वन जिसमें Aristotle का ब्रीफ इंट्रोडक्शन और theory of state cover हुआ था, और पार्ट टू जिसमें Aristotle की थियरी ऑफ सिटीजनशिप को कवर किया गया, वो चैनल पे अपलोडेड है, जाकर ज़रूर देखिए। ये पार्ट थ्री वीडियो है जिसमें हम Aristotle के theory of slavery को कवर करेंगे। एक और इन्फॉर्मेशन, अगर आपको पोएट्री, shayari वगैरह में इंटरेस्ट है तो मैं अपनी लिखी हुई कविताएं, शायरियाँ शेयर करती हूँ एक नए यूट्यूब चैनल पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। पहले ही जज मत करो कि अच्छा नहीं होगा, I am sure you are gonna like it, तो प्लीज़ एक बार जाकर ज़रूर देखिए, मुझे अच्छा लगेगा। तो स्टार्ट करते हैं Aristotle की theory of slavery को। देखो, slavery यानी कि दास प्रथा। एंशिएंट Greece में slavery प्रैक्टिस की जाती थी, वहाँ दास प्रथा होती थी, ठीक है, वहाँ दास होते थे, स्लेव्स होते थे। अब ये स्लेव्स दो तरह के होते थे, एक natural slaves और दूसरे slaves by law. Natural slaves कौन होते थे? वो लोग जो बाय नेचर फिजिकली तो बहुत स्ट्रांग होते थे, लेकिन उनके अंदर तर्क वितर्क करने की क्षमता और हिम्मत यानी करेज का एलिमेंट बहुत कम होता था। ऐसे लोगों को natural slaves कहा जाता था, यानी कि वो बाय नेचर स्लेव्स पैदा हुए हैं, यानी कि वो स्लेव्स ही हैं, ठीक है। तो ये natural slaves हो गए। दूसरे स्लेव्स बाय लॉ यानी कि प्रिजनर्स ऑफ वॉर, यानी कि युद्ध हुआ, दो ग्रुप्स के बीच में लड़ाई हुई, एक ग्रुप के जो हारे हुए लोग हैं उसे दूसरे ग्रुप के लोगों ने कैद कर लिया, तो वो लोग प्रिजनर ऑफ वॉर हो गए, उन्हें भी स्लेव कहा जाता था, उन्हें भी दास कहा जाता था, ठीक है। तो ये दो तरह के स्लेव्स होते थे, natural slaves और स्लेव्स बाय लॉ। लेकिन ये जो Aristotle की theory of slavery है, मतलब Aristotle ने जो अपनी slavery की थियरी दी, वो उन्होंने natural slaves के बारे में कहा था। मतलब Aristotle ने अपने theory of slavery में natural slaves के बारे में बात की है। क्यों? क्योंकि Aristotle का ये मानना था कि अगर युद्ध में हारे हुए लोगों को आपने बंदी बना लिया है तो ज़रूरी नहीं है कि वो स्लेव्स हैं। क्यों? हो सकता है कि बुद्धि में बौद्धिक क्षमता उनकी आपसे ज़्यादा हो, लेकिन कुछ गलत सिचुएशंस आ जाने की वजह से वो हार गए और अभी आपने उन्हें कैद कर लिया और आप उन्हें दास बुला रहे हो, जबकि वो बौद्धिक क्षमता में आपसे बहुत ऊपर हैं। तो इसलिए Aristotle ने अपनी थियरी natural slaves के ऊपर दी, यानी कि वो लोग जो जन्म से ही आ, जो है slaves हैं वो उनकी मेंटल एबिलिटी बहुत लो है लेकिन फिजिकल एबिलिटी बहुत स्ट्रांग है। तो इन लोगों के बारे में Aristotle ने अपनी थियरी दी है। तो Aristotle की theory of slavery है क्या? तो Aristotle अपनी इस थियरी को दे करके हमें ये समझाना चाहते थे कि समझो कि नेचर हमें क्या मैसेज दे रहा है। Aristotle का ये मानना था कि नेचर ने कुछ लोगों को फिजिकली बहुत स्ट्रांग बनाया है और ताकि वो फिजिकल वर्क अच्छे से परफॉर्म कर सकें, लंबे समय तक फिजिकल लेबर बहुत ज़्यादा कर सकें। एट द सेम टाइम उन्होंने कुछ लोगों को मेंटली बहुत स्ट्रांग बनाया है ताकि वो मेंटल वर्क बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सके और एक बैलेंस बना रहे, ठीक है। तो Aristotle की theory of slavery यही है कि कुछ लोग बाय बर्थ फिजिकली बहुत स्ट्रांग होते हैं, वो slaves होते हैं, वो फिजिकल वर्क करने के लिए पैदा हुए हैं, और कुछ लोग मेंटल वर्क करने के लिए पैदा हुए हैं, वो मास्टर्स हैं, वो slaves नहीं हैं, ठीक है। ये नेचर का मैसेज है Aristotle के अकॉर्डिंग जो हमें समझने की ज़रूरत है। अच्छा, अब ये वाई Aristotle जस्टिफाई slavery, मतलब Aristotle ने slavery को इतना क्यों जस्टिफाई किया और उस पर एक थियरी ही क्यों दे दी? क्योंकि Aristotle के according slavery is natural as well as useful. Aristotle के अकॉर्डिंग slavery natural भी है और यूजफुल भी है। नेचुरल कैसे है? तो देखो, नेचर का ये रूल है कि जो स्ट्रॉन्गर होगा वो रूल करेगा और जो वीक होगा वो रूल होगा, ठीक है। जो लोग भी जिनके अंदर ज़्यादा पावर है, जो ज़्यादा शक्तिशाली हैं, वो कम शक्तिशाली लोगों को अपने अधीन रखेंगे, अपने एक तरह से उनको दास बना के रखेंगे। तो ये तो नेचुरल है, ठीक है। तो slavery natural है। दूसरा पॉइंट कि slavery यूज़फुल भी है, इसके लिए उन्होंने बहुत सारा रीज़न दिया जो कि हम आगे देखेंगे। तो हमने अभी तक क्या देखा? हमने देखा कि एंशिएंट Greece में slavery प्रैक्टिस की जाती थी। दो तरह के slaves होते थे, एक natural slaves जो कि मेंटली बहुत वीक हैं लेकिन फिजिकली बहुत स्ट्रांग है, उन्हें natural slaves कहा जाता था, और दूसरा जो कि प्रिजनर्स ऑफ वॉर होते हैं, यानी कि slaves by law जो हैं, वो जो दूसरे तरह के slaves हैं। तो दो तरह के slaves होते थे। लेकिन Aristotle की थियरी जो है वो natural slaves के बारे में है, क्योंकि वो प्रिजनर्स ऑफ वॉर को रियल slaves नहीं मानते। उनके अकॉर्डिंग हो सकता है कि वो बुद्धि में आपसे जीते हुए दल से ज़्यादा समझदार हों, लेकिन गलत सर्कमस्टांसेस की वजह से वो दास बन गए हैं। इसलिए Aristotle ने अपनी थियरी natural slaves के बारे में दी है। Aristotle हमें समझाना चाहते थे कि कि नेचर जो है, प्रकृति ने दो तरह के लोग बनाए हैं, एक जो बहुत देर तक मेंटल वर्क कर सकते हैं वो मास्टर्स हैं, और दूसरे जो बहुत देर तक फिजिकल वर्क कर सकते हैं वो slaves हैं। ये हमें समझने की ज़रूरत है और उसके हिसाब से काम करने की ज़रूरत है। Aristotle ने अपनी थियरी को ये कहकर जस, को बहुत ज़्यादा जस्टिफाई किया और उन्होंने कहा कि slavery natural भी है और यूज़फुल भी है। नेचुरल इसलिए है क्योंकि ये प्रकृति का नियम है कि जो ज़्यादा शक्तिशाली है वो कम शक्तिशाली को रूल करेगा ही करेगा, तो इसलिए slavery natural है। और slavery यूज़फुल क्यों है, slavery का, slaves का क्या यूज़ है, slavery क्यों यूज़फुल है, ये हम देखते हैं।
तो यूटिलिटी ऑफ slavery क्या है? पहला तो ये कि यूज़फुल फॉर इकोनॉमिक सिस्टम, यानी कि इकोनॉमिक सिस्टम के लिए slavery बहुत यूज़फुल है। क्यों? कि देखो, जो लोग फिजिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है ना, वो बहुत ज़्यादा लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए वर्क कर सकते हैं, बहुत देर तक वो काम कर सकते हैं, जिससे कि इकोनॉमी को, हमारी इकोनॉमी को, स्टेट की इकोनॉमी को बहुत फ़ायदा होगा। मतलब वो एक बहुत, अ, मतलब वो एक बैकबोन है स्टेट का, वो फिजिकल वर्क बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे कि स्टेट का इकोनॉमी बहुत डेवलप कर सकता है। तो इसलिए slavery is useful for economic system. दूसरा पॉइंट, slavery यूजफुल क्यों है? It is useful for state. State के लिए यूजफुल कैसे है? देखो, देखो अगर स्लेव्स जो हैं मास्टर्स का काम कर देते हैं, छोटा मोटा काम, तो मास्टर्स जो हैं वो स्टेट के अफेयर्स में क्वालिटेटिव पार्टिसिपेशन कर पाएंगे, जिससे स्टेट का डेवलपमेंट होगा। मतलब अगर, अगर कोई साइंटिस्ट है और मैं अगर स्लेव हूँ, तो अगर मैं साइंटिस्ट के सारे छोटे मोटे काम कर देती हूँ, यानी उसके कपड़े धो देती हूँ, उसका घर साफ़ कर देती हूँ, लैब साफ़ कर देती हूँ, टेस्ट ट्यूब साफ़ कर देती हूँ, तो वो अपना पूरा ध्यान अपने रिसर्च पे लगा पाएगा। तो एक तरह से मैं स्टेट के डेवलपमेंट में भी पार्टिसिपेट कर रही हूँ, इसलिए slavery जो है स्टेट के लिए भी यूज़फुल है। तीसरा point, useful for master. Master के लिए भी स्लेव्स यूजफुल हैं, slavery यूजफुल है। क्यों? क्योंकि it will give opportunity to master to enhance his virtue, यानी कि मास्टर जो है इस तरह से अपने गुण को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकेगा और विकसित कर सकेगा स्लेव्स की मदद से। तो इसलिए slavery जो है वो मास्टर्स के लिए भी यूज़फुल है। चौथा point, slavery is useful for slaves. खुद स्लेव्स के लिए भी slavery बहुत यूज़फुल है। क्यों? क्योंकि स्लेव्स जो है ना वो अपने दम पर नहीं ज़िंदा रह सकते, उन्हें अपने मास्टर्स की ज़रूरत है। मास्टर्स की कंपनी में रहकर स्लेव्स को और अपॉर्चुनिटी मिलेगी सीखने की और अपने गुणों को विकसित करने की, डेवलप करने के लिए। इसलिए slavery जो है वो खुद स्लेव्स के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो हमने देखा कि जो Aristotle है वो इतना क्यों स्लेव्स की थियरी, स्लेव्स के ऊपर क्यों थियरी, slavery के ऊपर क्यों थियरी देना चाहते हैं? क्योंकि उनके according slavery is natural as well as useful. एक तो slavery natural है, दूसरा यूजफुल भी है। नेचुरल क्यों है हम जानते हैं, जो स्ट्रॉन्गर है वो वीकर को रूल करेगा, इनडायरेक्टली उसको अपना स्लेव बना के रखेगा। तो ये तो एक नेचुरल फिनोमेना है और उस टाइम पे और भी ज़्यादा एप्लीकेबल होती थी। और दूसरा कि slavery यूज़फुल भी है, जिसके हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देख लिए कि वो स्टेट के लिए भी कैसे यूज़फुल है, इकोनॉमिक सिस्टम के लिए भी यूज़फुल है, खुद स्लेव्स के लिए भी यूज़फुल है, मास्टर के लिए भी यूज़फुल है, ठीक है। तो that's why we can say that slavery is natural as well as desirable, that is useful institution, ठीक है। Slavery एक तो नेचुरल institution भी है, दूसरा वो डिज़ायरेबल institution भी है। तो आपको ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि slavery is natural as well as desirable institution, इसे इलेबोरेट करो, तो आप पूरा अच्छे से ये आंसर लिख सकते हो। यूपीएससी एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन आ सकता है और आपके सेमेस्टर एग्जाम्स में भी ग्रेजुएशन के ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है।
अब हमने देख लिया कि हमने देख लिया कि Aristotle की theory of slavery क्या है। अब देखो, अपनी थियरी देखने के बाद ना, देने के बाद ना Aristotle ने कुछ रिफॉर्म्स भी सजेस्ट किए अपनी थियरी में। पहला उन्होंने कहा कि स्लेव्स जो है वो अपने गुणों को, अगर कोई स्लेव अपने गुणों को यानी कि अपने तर्क वितर्क की क्षमता को, अपनी हिम्मत को विकसित कर लेता है तो जो मास्टर है उसे उस स्लेव को आज़ाद कर देना चाहिए। यानी कि अगर मैं दास हूँ, मैं मेरे बुद्धि बौद्धिक क्षमता मेरे अंदर बहुत कम है, मैं ना तो तर्क वितर्क कर पा रही हूँ, ना मेरे अंदर हिम्मत है, लेकिन धीरे धीरे मास्टर के साथ रह रह कर मैं ये दोनों क्षमता अपने अंदर विकसित कर लेती हूँ, मेरी बौद्धिक क्षमता बढ़ जाती है। तो मास्टर का ये कर्तव्य है कि वो मुझे फ्री कर दे कि अब तुम भी जाओ और तुम भी स्टेट के अफेयर्स में, तुम भी जा कर के कुछ और ज़्यादा जो है बड़े काम कर सको, तुम भी मेरे जैसे काम करो जिससे स्टेट का डेवलपमेंट हो, तुम्हारा खुद का डेवलपमेंट हो। तो अगर स्लेव्स जो है अपने अंदर मास्टर्स के गुण यानी कि रीज़न और करेज डेवलप कर लेता है तो मास्टर को उसे फ्री कर देना चाहिए। दूसरा रिफॉर्म क्या Aristotle ने सजेस्ट किया कि मास्टर को अपने स्लेव्स का हमेशा टेक केयर करना चाहिए और उनके साथ अच्छे से ट्रीट उन्हें करना चाहिए, उनके साथ अच्छा बिहेव करना चाहिए, उन्हें कभी भी ये फील नहीं कराना चाहिए कि तुम बहुत, तुम तो स्लेव हो या बुरा बिहेव करना बहुत गलत है। तो Aristotle के अकॉर्डिंग दो रिफॉर्म उन्होंने सजेस्ट किया। पहला कि अगर स्लेव अपने अंदर रीज़न और करेज यानी कि अच्छे कुछ वर्च्यूज़ डेवलप कर लेता है मास्टर्स के साथ रह के, तो उन्हें मास्टर्स को स्लेव को फ्री कर देना है और मास्टर को अपने स्लेव्स का पूरा ध्यान रखना है, उनके साथ अच्छा व्यवहार करना है। ठीक है, तो हमने देख लिया Aristotle की theory of slavery. तो अभी अगर आपसे कोई Aristotle की theory of slavery बोल पूछता है तो आप दो मिनट में आंसर दो दो ठीक है। क्या बोलोगे आप कि एरिस्ट जो एंशिएंट Greece में स्ले, slavery प्रैक्टिस की जाती थी, दो तरह के स्लेव्स होते थे, स्लेव्स बाय नेचर और स्लेव्स बाय लॉ। लेकिन Aristotle की थियरी जो है वो स्लेव्स बाय नेचर यानी natural slaves के ऊपर है, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग जो स्लेव्स बाय लॉ है, जो प्रिजनर्स हैं, हो सकता है वो किस, किसी गलत सर्कमस्टांस की वजह से स्लेव्स बन गए हैं, लेकिन उनकी बौद्धिक क्षमता बहुत ज़्यादा है। यानी कि Aristotle के अकॉर्डिंग स्लेव वही हैं जो बुद्धि बौद्धिक स्तर पर कमतर हैं, उनके अंदर फिजिकल लेबर करने की एबिलिटी तो ज़्यादा है, लेकिन वो मेंटल वर्क नहीं कर सकते बहुत ज़्यादा देर तक। इसलिए Aristotle ने अपनी पूरी थियरी जो है वो natural slaves के ऊपर दी है। तो उनकी थियरी ये कहती है कि नेचर ने दो तरह के लोग बनाए हैं, एक तो जो फिजिकल वर्क बहुत ज़्यादा देर तक कर सकते हैं और दूसरा जो मेंटल वर्क कर सकते हैं। जो तो, तो जो फिजिकल वर्क कर सकते हैं वो स्लेव्स हैं और हमें उनसे फिजिकल वर्क ही करवाना है, और जो मेंटल वर्क है वो मेंटल वर्क बहुत ज़्यादा देर तक कर सकते हैं वो मेंटल वर्क ही करें। ठीक है। और उन्होंने अपनी ये थियरी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस इसलिए किया क्योंकि Aristotle के अकॉर्डिंग जो slavery है वो natural भी है और डिज़ायरेबल भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, इसे आपको याद रखना है। natural क्यों है? क्योंकि नेचर का लॉ है, जो स्ट्रॉन्गर है वो रूल करेगा, जो वीकर है वो रूल होगा। यानी कि इनडायरेक्टली वो स्लेव बनकर रहेगा स्ट्रॉन्गर पर्सन का, ठीक है। और तो slavery natural है और वो डिज़ायरेबल क्यों है, उसके बहुत सारे एग्जाम्पल उन्होंने दिए कि स्टेट के लिए क्यों डिज़ायरेबल है, स्लेव्स के लिए क्यों डिज़ायरेबल है और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए क्यों डिज़ायरेबल है। उसके बाद उन्होंने कुछ रिफॉर्म सजेस्ट किए। पहला रिफॉर्म ये कि अगर स्लेव जो है वो कुछ वर्च्यूज़, रीज़न और करेज के डेवलप कर लेता है तो मास्टर को उसे फ्री कर देना है, आज़ाद कर देना है। और दूसरा ये कि मास्टर को अपने स्लेव के साथ अच्छा बिहेव करना है, ठीक है। तो ये पूरी थियरी थी Aristotle की slavery की। अब कुछ क्रिटिसिज्म देख लेते हैं। इस थियरी को बहुत क्रिटिसाइज भी किया गया, होना भी चाहिए। तो पहला पॉइंट क्या है कि देखो slavery natural हो सकती है, लेकिन हम अभी नेचर में नहीं रह रहे हैं। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से समझना। मैं जब नेचर बोल रही हूँ यहाँ पे तो आप इसे लेमैन टाइप में मत ले लेना। political science के पॉइंट ऑफ व्यू से नेचर का क्या मतलब होता है। अभी हम नेचर में नहीं रह रहे, अभी हम स्टेट में रह रहे हैं। जब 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 बहुत पहले जब हम नेचर में रहते थे तो वहाँ कोई स्टेट नहीं था, कोई गवर्नमेंट नहीं था, कोई रूल रेगुलेशन नहीं था जो हमें गवर्न कर रहा था, तो हम ऐसे नेचर में रह रहे थे। लेकिन अभी हम स्टेट में रह रहे हैं, हमें कॉन्स्टिट्यूशन गवर्न गवर्न कर रहा है, हमें गवर्नमेंट गवर्न कर रही है, ठीक है। तो ये जो slavery है ना वो natural हो सकती है, यानी कि वो नेचर में होती थी कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होगा, जो फिटेस्ट है वही सर्वाइव करेगा, जो कम फिट है वो नहीं सर्वाइव करेगा। लेकिन अभी जहां हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, हम एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में रह रहे हैं, वहाँ पे हर कोई इक्वल है। अगर कोई कमतर भी है तो उसको चांस मिलता है ऊपर उठने का। तो इसलिए अब ये थियरी हम अप्लाई नहीं कर सकते, यहाँ पे इसका क्रिटिसिज्म होना ही है, ठीक है। सोक्रेटिस ने खुद कहा है कि what is shouldn't determine what ought to be, it should be vice versa. यानी कि अगर कुछ गलत हो रहा है तो हम ये नहीं कह सकते कि यही होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए वो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, तो हम उसको देख कर बताएंगे कि ये मैं खुद से एग्जांपल बता रही हूँ, सोक्रेटिस के टाइम पे कौन सोक्रेटिस ने ये नहीं कहा था, ठीक है। सोक्रेटिस ने बस इतना कहा था कि what is shouldn't determine what ought to be, it should be vice versa, ठीक है। तो इसका क्रिटिसिज्म का ये पॉइंट का मतलब यही है कि slavery जो है वो natural हो सकती है, लेकिन आ, हम अभी नेचर में नहीं रह रहे, अभी हम सोसाइटी में रह रहे हैं। हमें जो है कॉन्स्टिट्यूशन गवर्न करता है, स्टेट गवर्न करता है। तो यहाँ पे अगर कोई कम शक्तिशाली भी है तो उसको भी उतनी ही अपॉर्चुनिटी, उतना ही पावर मिलेगा जो ज़्यादा शक्तिशाली को मिल रहा है, ठीक है। तो ये इसका एक क्रिटिकल पॉइंट हो गया। दूसरा क्या है कि कंटेम्प्रेरी टाइम में हर पर्सन को इक्वल रिस्पेक्ट मिल रहा है, ह्यूमन डिग्निटी को हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। इमैनुअल कांट ने खुद कहा था, अब उन्होंने प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन डिग्निटी दी थी, उन्होंने कहा था कि हर man, each man is end in itself, no one ought to treat other person as a means to an end. यानी कि अगर हर इंसान, अगर मैं अपने गोल को अचीव करने के लिए कुछ कर रही हूँ, कुछ स्टेप उठा रही हूँ, तो उस प्रोसेस में मैं आपका इस्तेमाल करूँ ये गलत है, ठीक है। आप कोई जो कोई ज़रिया नहीं हो, कि कोई मोहरा नहीं हो जिसका इस्तेमाल करके मैं अपने गोल्स को अचीव करूँ। आप भी अपने के लिए भी आपके गोल्स उतने ही इंपॉर्टेंट हैं और मेरे लिए भी आपके गोल्स उतने ही इंपॉर्टेंट होने चाहिए, ठीक है। इट मीन्स कि हर person, each person has their own intrinsic value, हर पर्सन की अपनी खुद की वैल्यू है और no one is ought to be to be treated as a means of utility for others. किसी के लिए भी किसी के इस्तेमाल का साधन नहीं हो सकता है कोई इंसान, ठीक है। हर इंसान के लिए अपनी एक अलग वैल्यू है। लेकिन इस थियरी में स्लेव्स की वैल्यू नहीं दिखाई गई है, ऐसा दिखाया गया है कि वो सिर्फ एक्सप्लॉइट होने के लिए पैदा होते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अभी हम नेचर में नहीं रह रहे हैं, हम सोसाइटी में रह रहे हैं, यहाँ सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, यहाँ कोई स्लेव नहीं है, कोई मास्टर नहीं है, ठीक है। तो ये था Aristotle का क्रिटिसिज्म। एक और पॉइंट रह गया कि जो many people misused this theory to exploit slaves, बहुत लोगों ने स्लेव्स को एक्सप्लॉइट करने के लिए इस थियरी का बहुत मिसयूज़ भी किया कि तुम तो स्लेव्स पैदा हुए हो, तुम्हारे अंदर फिजिकल एबिलिटी ही ज़्यादा है तो तुम मेंटल वर्क नहीं कर सकते, तो उसे ये बोल बोल कर एक्सप्लॉइट करते हैं। तो इस वजह से भी इस थियरी का बहुत क्रिटिसिज्म किया गया। तो ये था Aristotle का theory of slavery और उसका क्रिटिसिज्म। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अगर आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, share करें और सब्सक्राइब करें। और जो मैंने कहा था कि अगर आपको पोएट्री shayari पसंद है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। मेरा सेकंड यूट्यूब चैनल है जहां मैं अपनी लिखी हुई शायरियाँ, अपनी पोएट्री शेयर करती हूँ, जाकर प्लीज़ ज़रूर देखो और देखने के बाद ही डिसाइड करो कि अच्छा है या बुरा। So thank you so much for watching till now and stay tuned, next video जल, जल्दी आएगी।